Bollywood News Network में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस चैनल पर आप लोगों को सिर्फ वॉइस से न्यूज़ सुनने को मिलते हैं, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान और बेटी सुहाना खान रविवार को मुंबई में एक पार्टी में नजर आए। भाई बहन को दोस्तों के साथ पार्टी के लिए मुंबई के एक महंगे रेस्तरां में देखा गया। उसी पार्टी में आर्यन की कथित गर्लफ्रेंड लारिसा बोन्सी भी नजर आईं। बाद में उन्हें पार्टी में पहुंचते देखा गया, जिससे अब आर्यन के रिश्ते के बारे में अफवाहें तेज हो गई हैं। पार्टी में जाने से पहले आर्यन और सुहाना दोनों ने कुछ सेकंड के लिए पपाराजी के लिए पोज दिया। आर्यन ने फेडेड जीन्स और काली टी शर्ट में लुक को सिंपल रखा। इस बीच सुहाना ने फूलों वाली भूरे रंग की ड्रेस के साथ अपना फैशन गेम दिखाया। लारिसा बोन्सी को बाद में काले रंग की ड्रेस में पार्टी में आते देखा गया। वह जब वहां पहुंची तो पपाराजी ने उन्हें और तस्वीरें लेने के लिए घेर लिया। इससे पहले आर्यन और लारिसा ने एक साथ एक कॉन्सर्ट में हिस्सा लिया था। दोनों में से किसी ने भी अपने रिश्ते के बारे में अब तक आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं की है। आर्यन खान की गर्लफ्रेंड। आर्यन ने हाल ही में वेब सीरीज की शूटिंग पूरी की है, जो उनके डायरेक्शन की पहली सीरीज होगी। इसका नाम स्टारडम है और इसमें बॉबी देओल और मोना सिंह जैसे कलाकार हैं। शाहरुख के फैन पेजों के पोस्ट किए गए एक वीडियो में आर्यन को एक बड़ा सफेद केक काटते और प्रोजेक्ट के कलाकारों और क्रू के साथ जश्न मनाते देखा गया। सुहाना खान की फिल्में। इस बीच सुहाना ने जोया अख्तर की द आर्चीज से एक्टिंग की शुरुआत की, जो नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई। वह शाहरुख के साथ अपनी अगली फिल्म किंग की शूटिंग की तैयारी कर रही हैं। फिल्म का निर्देशन सुजॉय घोष करेंगे। सुहाना पहली बार अपने पिता के साथ काम करेंगी, जिनका किरदार उनके पिता से ही जुड़ा होगी। किंग को शाहरुख की रेड चिलीज एंटरटेनमेंट और सिद्धार्थ आनंद की मार्फ्लिक्स पिक्चर्स बना रहे हैं। अपनी पसंदीदा एक्ट्रेस और शो के बारे में अधिक अपडेट के लिए Bollywood News Network को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।